Hello Friends, आज मैं स्पेशली सूजी के लड्डू की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप मेरे बताए हुए तरीके से एक बार ये सूजी के लड्डू बनाकर तो देखें, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और सॉफ्ट लगते हैं। तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सूजी के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में दो टेबलस्पून शुद्ध देसी घी लिया है। इस घी को मेल्ट हो जाने दें। इसके बाद इसमें आधा केजी सूजी लिया है। इस सूजी को भूनना है। गैस का फ्लेम स्लो मीडियम फ्लेम पे ही इसे भूनें, तेज में ना भूनें, नहीं तो सूजी जल सकती है। और इसे कंटिन्यू चलाते रहें। सूजी को भुनने में टाइम लगता है। इसको पाँच से छः मिनट अच्छे से भूनने के बाद इसमें दो टेबल स्पून घी ऐड कर दिया। घी इस तरीके से बीच बीच में ऐड करते जाते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। गैस का फ्लेम स्लो पे है। अब इसमें फिर से दो टेबल स्पून घी ऐड कर दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। सूजी को भूनने में लगभग 10 से 15 मिनट लगते हैं। ये जब भुन जाती है तो इसका कलर भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाता है इस तरीके से। ये देखिए, हल्का रेडिश हो गया है देखने में। ये सूजी अच्छे से भुन गई है। जब सूजी अच्छे से भुन जाती है तो अच्छी खुशबू आने लगती है इससे। अब इसे किसी भी बर्तन में निकाल लें, कढ़ाई में ना रखे रहने दें, नहीं तो जल सकती है कढ़ाई में। आप सूजी इस तरीके से भूनें, ना तो ये जली है और देखने में हल्की गोल्डन ब्राउन दिख रही है। लड्डू में डालने के लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स ले रहे हैं। ये आठ से दस काजू लिया है। इसे इस तरीके से बीच से काट कर यूज़ करें। हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, आधा कप नारियल का बूरा, आधा कप भुनी हुई मूंगफली, इसे रोस्ट करके इसका छिलका अलग कर लिया है। भुनी हुई मूंगफली को हल्का सा दरदरा कूट कर डालें। इस तरीके से डालते हैं तो लड्डू में अच्छा टेस्ट आता है। अब उसी कढ़ाई में हाफ टेबल स्पून घी लें। घी को अच्छे से मेल्ट हो जाने दें। सूजी को भूनने के लिए इतना बाउल घी का यूज़ किया था, लगभग 100 ग्राम घी का यूज़ हुआ है। अब इसी में ये काजू के पीस को इसमें रोस्ट करना है। इसे लगभग 10 से 15 सेकेंड रोस्ट करें। गैस का फ्लेम स्लो पे रखें। इसे जलाना नहीं है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भूनें। ये काजू हल्की गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब आप इसे निकाल लें। आप अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, बादाम, किशमिश, जो भी डालना चाहते हैं लड्डू में। अब लड्डू के लिए चाशनी तैयार करनी है। चाशनी बनाने के लिए 250 ग्राम चीनी का यूज़ किया है। जितना चीनी ले रहे हैं उसी बर्तन से 250 ml पानी का यूज़ किया है। चीनी और पानी बराबर क्वांटिटी में लें। यहाँ पर आधा केजी सूजी का यूज़ किया है तो उससे आधी क्वांटिटी में चीनी का यूज़ किया है। आधा केजी सूजी तो 250 ग्राम चीनी। चाशनी को चम्मच से चलाते रहें बीच बीच में और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाएं लगभग पाँच से छः मिनट तक।
ये देखिए, पाँच से छः मिनट में इस तरीके से उबलने लगी है चाशनी। अब इसमें इलायची पाउडर ऐड कर दें। इलायची पाउडर डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसके लिए एक तार की चाशनी तैयार करें। इस तरीके से हाथ में लेने पर यदि तार बन रहा है, चिपक रही है तो चाशनी बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब इस गर्म चाशनी में ये भुनी हुई सूजी और काजू ऐड कर दें। ये मूंगफली के दाने हल्का सा दरदरा कूट लिया है। नारियल बूरा ऐड कर दें। इस तरीके से नारियल बूरा इसमें डालते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप इसमें मनपसंद ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, काजू, किशमिश जो भी डालना चाहते हैं इस टाइम आप डाल सकते हैं। ये अभी आपको देखने में भले गीला लग रहा होगा, लेकिन कुछ देर में पूरी चाशनी को सूजी एब्जॉर्ब कर लेगी। अब इसे लगभग 30 से 35 मिनट के लिए ढककर रख दें ताकि सूजी अच्छे से पूरी चाशनी एब्जॉर्ब कर ले। आधा घंटे के बाद इसको खोलकर देखेंगे तो सूजी अच्छे से फूल गई होगी। लड्डू बनाने के लिए हाथ में हल्का सा घी लगा लें और इसे छूकर देखें, ये अभी भी हल्का सा गर्म बना हुआ है। आप इस तरीके से लड्डू बनाएंगे, इस तरीके से आप ढककर रख देंगे तो कभी आपके लड्डू कड़े नहीं होंगे, क्योंकि हमेशा शिकायत होती है कई लोगों की कि हमारे सूजी के लड्डू बहुत ही हार्ड होते हैं। आप मेरे तरीके से बनाकर देखें, आपके लड्डू हमेशा सॉफ्ट बनेंगे, बच्चे भी खाएंगे, बुजुर्ग सभी खा सकते हैं। इस तरीके से लड्डू बनाएंगे तो आप इस तरीके से आप लड्डू बनाकर रख लें, छोटे बड़े जिस साइज़ के आप बनाना चाहते हैं। बहुत ही आसानी से बनकर तैयार होते हैं लड्डू। फ्रेंड्स, एक बार मेरे बताए हुए तरीके से ज़रूर सूजी के लड्डू ट्राई करें, बहुत ही अच्छे बनते हैं ये। ये देखिए, स्पेशल स्वादिष्ट सूजी के लड्डू बनकर तैयार हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिए और मेरे channel Indian recipes with Seema को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.